नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चेनल टेक्निकल जो अपग्यान में दोस्तों एक बहुती शांदार अप्डेट आ रही है अनल सी इंडिया लिमिटेड की तरफ से नेवली लिगनाट कोरपोरेशन लिमिटेड बर्संग्सर राजस्तान जो की बिकाने डिस्ट seulement में बर्संग्सर प्रियोजना के लिए वेकेंशी निकाले गे नोटिफिकेशन जारी किया गए, एक नोटिफिकेशन आईटी वाले बच्चों के लिए, दूसरा नोटिफिकेशन डिपलोमा और बीवी टेक वाले बच्चों के लिए, टोटल मिला करके यहाँ पर 163, 103 वेकेंसी रखी गए एक तीजी स्टार्टिंग में मैं आपको समझाना चाहता हूँ, यहाँ पे जो वेकेंस है वो गोर्मेट जोग नहीं है, यहाँ पे अप्रेंटिशिप के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गए लेकिन इसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसके पीछे भी एक वज़े है, थंगेल पे कहीं पर भी अप्रेंटिशिप मैंने में नहीं कर रहा है वो इसलिए है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि राजस्तान वाले बच्चे, खास तोर से जो राजस्तान की बच्चे, जाता से जाता बच्चों के पास में ये वीडियो पहुंचे और वो बच्चे इसके इंदर आवेदन कर सके, क्योंकि राजस्तान में इस परकार की PSU कमपनी बहुत कम है और अप्रेंटिशिप अच्छे डिपार्टमेंट से करने का आउसे राजस्तान वाले बच्चों बहुत कम मिलते हैं, अब साउथ इंडिया में चेनी की बात करने, तमुलाडू की बात करें, मुंबई की बात करें, महरास्टा, जारखंड की बात करें तो वहाँ पर बहुत सारी PSU कमपनी है बच्चा जब चाहिए तब अप्रेंटिशिप कर सकते हैं लेगिन राजस्तान में PSU कमपनी बहुत लिमिटेड है, नय के बराबर है और खास तोर से बीकाने रहे, जूंदनो है, सीकर है, हनमानगर है, गंगानगर है, नागोर है, जेसल मेर है इस परकार के डिस्टिक वाले जो बच्ची है, उनके लिए तो एक जबरदस्ता हुसरा है, बहुती शांदार डिपार्टमेंट है हर एक डिपार्टमेंट में आपका अप्रेंटिशिप का सेर्टिविकेट वेलिड होगा और सेलरे भी दूसरे डिपार्टमेंट की तुलना में अच्छी आपको मिलने वाली है इसलिए मैंने थमनेल पे अप्रेडिशिप नहीं लिखा है ज्यादा सी ज्यादा बच्चों के पास में इनफोर्मेशन पहुंच है और बच्चे इसका फाइदा उठा है तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते है दोस्तों दो नोटिविकेशन जारी कियेगे पहला नोटिविकेशन है आईटीवाले बच्चों के लिए दूसरा नोटिविकेशन है डिपलोमा और बीभी टेख वाले है बच्चों के लिए अच्छा आउस्र है वीडियो को लश्त तक देखना सारी चिज़ों के बार में detail में आपको जानकारी देने वालों ITA वाले बच्चों के लिए vacancy के बार भी बात के हैं तो इलेक्टिशन् ट्रेड के लिए total 30 vacancy है फिटर के लिए total 20 vacancy है वेल्डर के लिए याँपी 12 vacancy है होर्टिक कल्चर के लिए 8 vacancy है तो सेलरी आपको ठीक ठाक मिल जाएगी और खास तोरची जो लोकल एरिया के बच्चे है बीकानेट जैसी सीटी से आप डाउन भी कर सकते है क्योंकि यहां से नजदी की पड़ता है और बर्सिंग सर गाउं में चाओ तो वहां पर भी रूम लेके आप रह सकते हैं इतनी जो है आपकी पड़ाई के लिए और रहने के खर्चे के लिए अच्छी खासिया कोई दिखकत नहीं है आपका अपरेंटिशिप में जो सलेक्स रहा है और आईटी के नमरों के आदार पे आपकी मेरिट लगने वाली है इसमें आईटी जिन बत्चों ने 2021-22 या फिर 2023 में कम्प करके आपको आवेदन करना होगा आवेदन करने की लाश्ट तीस अपरेल रखेगी है 21 अपरेल से फॉर्म इसके स्टार्ट हुए उसके बाद है फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है अपने जो सभी डोकुमेंट्स है जो यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर र प्रिंट आउट इनके पास में पहुंच जाना चाहिए तो यह तो बात होगी आईटी वाले बच्चों के लिए लोकल जो बच्चे आवेदन कर दीजेगा बीकानेर से आप डाउन भी कर सकते हो तीन-चार बच्चे साथ में रह करके आप अच्छा कासा खर्चा है वो भी पढ़ाई के लिए भी आप प्रियाप्त टाइम दे पाओगे उसके बाद ने डिप्तों वाले बच्चे उनके लिए बात करें और बी वी टेक वाले बच्चों के लिए बात करें देखिए ग्रेजुएट और डिग्री अप्रेंटिशीप है बी वी टेक वाले बच्चों क 15,028 रुपे ठीक है और उसके बाद में डिप्लोम वाले जो बच्छे उनके लिए 12,524 रुपे मंतली शेलरी मिल जाएगी यहाँ पे आप अपनी ब्रांच वाइच वेकेंसी भी देख सकते हो डिप्लोम आगे लिए यहाँ पे 48 यानि की 42 वेकेंसी रखी गी है आवेदन करने का तरीका सेम है इलिजरिल्टी क्राइटिरिया सेम रखा गया है 2021, 2022, 2022 के पास और बच्छे इसके अंदर आवेदन कर पाएंगे बेसिक एज्यूकेशन क्वालिफी के सेमेंडी के डिप्लोम और डिग्री में जो परसेंटेज है उनके आधार पे आपका नंबर इसके अंदर आने वाला है उसके बाद में आपका अगर सेलेक्शन हो जाता है तो आपको यहाँ पे इनकी जो ओफिशिल वेबसाइट है जानकारी मिल गई होगी आविदन करना है तो 30 तारीक से पहले पहले आपको आविदन करना होगा और 7 मई से पहले पहले आपको डोकमेंट्स और इनको पहुंचात देने होगी ठीक है थेंक्यू बेस्ट आफ लग